जी तो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो के अंदर हमने डाटा टाइप्स वेरिएबल डिक्लेयर करने का स्ट्रक्चर देखा, syntax, इंटीजर को देखा, फ्लोट को देखा, डबल को देखा और string को देखा। और आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम अपना स्टार्ट लेंगे करेक्टर से। तो करेक्टर के लिए सिर्फ आप यहाँ पे डाटा टाइप चेंज करें सी एच ए आर, और यहाँ पे देखें ये लाहौर है ना, कितने अल्फ़ाबेट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः लेटर्स हैं टोटल। जितने लेटर्स होंगे उतने करेक्टर्स होंगे। और अगर यहाँ पे एक मैं स्पेस डाल दूँ तो ये भी एक करेक्टर है। तो अब ये एक्स करेक्टर डाटा टाइप है और इसके अंदर इतने ज़्यादा करेक्टर नहीं आ सकते, एक ही करेक्टर आना है। और दूसरी बात, इन्वर्टेड कॉमास भी नहीं लगाना, इन्वर्टेड कॉमास तो string को शो करता है। तो सबसे पहली बात कि जो आपके पास करेक्टर है वो सिंगल कोटेशन होती है, इसको टर्मिनेट भी कर देते हैं। अब जो भी चीज़ आपने लिखनी वो एक्स ये सिंगल कोटेशन के अंदर लिखनी। मसलन लाहौर का एल लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो एक्स है वो करेक्टर टाइप का हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे सिर्फ एल प्रिंट होगा, ठीक है। एफ इलेवन करते हैं तो आप देखिएगा कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये टॉप पे देखिए एल प्रिंट हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पे मैं कहता हूँ जी एम, अच्छा एक्स के अंदर एक्स को भी आप रख सकते हैं, एक्स एफ इलेवन किया तो अब एक्स प्रिंट होगा। अब ये जो एक्स है ये करेक्टर प्रिंट हुआ है, कौन सा, जो इस एक्स के अंदर पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने अपने जहन में रखनी है। मसलन आप इसके अंदर फाइव प्रिंट कर लें तो five is also a character, ठीक है। तो ये देखिए एक सिर्फ वैल्यू आएगी इसके अंदर, फाइव आ गया, कुछ भी आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। तो ये हो गया करेक्टर। अच्छा, उसके बाद स्टूडेंट्स अगली जो डाटा टाइप हमारे पास है वो है बूल। बूल क्या होता है, यस या नो। मसलन x is equal to true, ठीक है। तो अब इस एक्स को जब प्रिंट करेंगे तो इसकी जगह पर यहाँ पर ट्रू प्रिंट हुआ आएगा, ठीक है। और देखें, हाँ ये देखें मज़े की बात, वन आया है। आप अगर मैथ के अंदर देखें तो जो ट्रू होता है, जो ट्रू है या फिर जो येस है या फिर जो ऑन है, लॉजिक गेट्स की बात करें तो वो इज इक्वल टू वन होता है। इसी तरह अगर आप बात करें फॉल्स की, फिर आप नो की बात करें और ऑफ की बात करें तो वो इज इक्वल टू होता है ज़ीरो। आप किसी भी टीवी का, एसी का रिमोट देख लें, उसका जो ऑन ऑफ बटन होता है उसके ऊपर जो ऑन ऑफ का बटन है उसके अंदर ज़ीरो और वन बना होता है, ठीक है। तो ये आपके पास जब आप ट्रू है तो उसने एक्स के अंदर वन प्रिंट कर दिया, इसको देखिएगा फॉल्स करूंगा तो वो यहाँ पे ज़ीरो प्रिंट करेगा एक्स की वैल्यू। तो इस चीज़ को भी आपने, ये कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर होना चाहिए। अब देखिए वहाँ पे क्या आ गया, ज़ीरो, ठीक है। तो ये बातें होगी जी आपके पास, करेक्टर की होगी, इंटीजर भी हो गया, और मेन मेन आपके पास बड़ी बड़ी आ, सारी जो डाटा टाइप्स हैं वो यहाँ पर कंप्लीट हो गई हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, थोड़ी सी चीज़, थोड़ा सा इसको और डिस्कस करते हैं।
मसलन मैं यहाँ पर एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेता हूँ, मैं कहता हूँ एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है एज, चले मैं कहता हूँ एक string टाइप का वेरिएबल है नेम, और नेम क्या है, अब ये string है तो इसने इन्वर्टेड कॉमास के अंदर आना है अली। फिर एक और वेरिएबल मैं डिक्लेयर करता हूँ इंटीजर टाइप का, मैं कहता हूँ ये एज है और अब ये एज इंटीजर है तो ये बगैर इन्वर्टेड कॉमास के जैसे 24 आ गया, ठीक है। अब मैं इसको, इसकी आउटपुट मैं कैसे चाहता हूँ, मैं आउटपुट चाहता हूँ इस तरह की, मैं कहता हूँ my name is Ali and I am 24 years old, मैं कहता हूँ इस फॉर्म में मेरी आउटपुट आए, ठीक है। तो इस सारी चीज़ को कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद यहाँ पर एक्स की जगह पर मैं इसको एज अ string पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये तो आउटपुट तो आएगी, लेकिन यहाँ पे मैं कहता हूँ अली की जगह पर मैं ये वेरिएबल कॉल करूँ और 24 की जगह पे भी मैं ये वेरिएबल कॉल करूँ और बाद में यहाँ पे वैल्यू चेंज करूँ, इधर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाए। तो अब यहाँ आप देखें ये, ये पूरी एक string है और इस string का जो एक पार्ट है वो ये वाला है, ठीक है। उसको हमने कॉन्कैटिनेट किया, जोड़ा किसके साथ, इस दूसरी string के साथ, इस दूसरी string के साथ हमने जोड़ दिया, ठीक है। और जब इस string के साथ हमने कैसे जोड़ना है, इसके साथ जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस ने, ये देखिए ये था माय नेम इज अली, तो यहाँ पे string को हमें तोड़ना पड़ेगा। इस अली की जगह पे मुझे क्या करना पड़ेगा, दो इन्वर्टेड कॉमास लगाना पड़ेंगे। फिर अब इन्वर्टेड कॉमास लगाने तो फिर ये पूरी जो string थी इसके एक और हिस्सा बन गया, पहला हिस्सा उसको जोड़ दिया किसके साथ, दूसरे के हिस्से के साथ। अब यहाँ पर एक और हिस्सा है ये, तो इस हिस्से को मैं जोड़ूंगा इस हिस्से के साथ, लेकिन अब इस हिस्से के सेंटर में और इसके सेंटर में अली ने आना है, और अली किसके अंदर पड़ा है, वो इस नेम के अंदर पड़ा है। इस नेम को करेंगे कॉपी, इसको इंसर्शन ऑपरेटर के बाद पेस्ट करेंगे और यहाँ पे दो फिर इंसर्शन ऑपरेटर डाल देंगे। तो अब क्या हो जाएगा, सी आउट करो किसको, my name is, my name is what, name, name के अंदर क्या पड़ा है अली, तो यहाँ पर अली आ जाएगा। अब यही काम हम दोबारा करेंगे ट्वेंटी फोर के साथ, 24 के ऊपर क्लिक करेंगे और इसको डिलीट कर देंगे, यहाँ पे दो इन्वर्टेड कॉमास लगाएंगे, इन्वर्टेड कॉमास के बाद दो इंसर्शन ऑपरेटर लगाएंगे, उन दोनों इंसर्शन ऑपरेटर्स के सेंटर में हम कॉल कर लेंगे एज को, ठीक है। तो अब हमारे पास ये चीज़ तैयार है। अब हम क्या करेंगे, एफ इलेवन प्रेस करेंगे और एफ इलेवन प्रेस करने से क्या हो जाएगा, देखें वो क्या लिख रहा है, my name is Ali and I am 24 years old. अब आप क्या करें, सिंपल यहाँ पे अली की जगह पर क्या करते हैं अहमद, और यहाँ पे 24 की जगह पे क्या करते हैं 42। अब एफ इलेवन सिर्फ चेंज हमने देखी यहाँ पर किया, इधर ऑटोमेटिकली हो जाएगा। एफ इलेवन दबाते हैं और आप देखें वो क्या लिखा हुआ है कि my name is Ahmed and I am 42 years old. तो स्टूडेंट्स ये सारी कहानी थी यहाँ तक।
आपके पास variables की। इसके बाद सिर्फ हम एक जो है वीडियो चार से पाँच मिनट की और बनाएंगे जिसके अंदर variables को डिफरेंट वेज के अंदर यूज़ करने की प्रैक्टिस करेंगे। जैसे अभी मैंने आपके सामने ये string को यूज़ किया है और इंटीजर को भी यूज़ किया। आगे प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड कुछ इस तरह के काम करने की कोशिश करेंगे, कुछ टेबल शेबल लिखने की कोशिश करेंगे। तो एक हम प्रैक्टिस वीडियो बनाएंगे नेक्स्ट, वो हो सकता है कि दस बारह मिनट की भी हो जाए, वो प्रैक्टिकल प्रैक्टिस की है, लर्निंग यही है। तो इस वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं, अगली वीडियो के तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Good bye.